Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स या भेल के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। अब आप लोग पूछोगे या सोचोगे कि यूजुअली हम लोग यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में डिस्कस करते हैं, कैसे ग्रो करेगी, क्या होगा, लेकिन आज हम लोग यहाँ पे थर्मल के बारे में क्यों डिस्कस कर रहे हैं। रीजन is simple कि यहाँ पे हम लोग को थर्मल के अंदर भी यहाँ पे अभी शॉर्टर ड्यूरेशन में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे नजर आ रही है। अपॉर्चुनिटी क्या है? देखो, इंडिया यहाँ पे एक ग्रोइंग इकोनॉमी है और ग्रोइंग इकोनॉमी की अगर देखी जाए तो एक ग्रोइंग नीड होती है। और अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो इलेक्ट्रिसिटी की जो डिमांड है वो हम लोग मतलब कह सकते हो कि सप्लाई से कंपैरेटिवली ज़्यादा है। तो अगर डिमांड ज़्यादा है तो सप्लाई को भी हम लोग को बढ़ाना पड़ेगा, अदरवाइज इलेक्ट्रिसिटी की शॉर्टेजेस आप लोग को जगह-जगह देखने के लिए मिल सकती है। तो यहाँ पे फिलहाल अगर देखा जाए तो अभी के लिए रिन्यूएबल सेक्टर ग्रो तो कर रहा है, बट आज के डेट पे उसकी इतनी कैपेसिटी नहीं है कि ये जो सप्लाई और डिमांड के बीच में गैप है ये उसको अकेले फुलफिल कर पाए। तो अभी के लिए आने वाले 2 से 3 क्वार्टर के अंदर हमें लगता है कि यहाँ पे फिलहाल के लिए अगर आप लोग देखोगे, और ये सिर्फ मेरा लगना नहीं है, ये आईसीआईसीआई की भी रिपोर्ट है सिक्योरिटीज़ की, तो यहाँ पे उन्होंने भी बोला है कि देखा मतलब देखा जा सकता है कि ये ट्रेंड हम लोग को देखने के लिए मिले कि कोल से और थर्मल से और ज़्यादा अभी के लिए फिलहाल डिपेंडेंसी बढ़ाई जा सकती है। अब टारगेट देखो 2025 के फाइनेंशियल ईयर एंड तक का ये है कि 30% इलेक्ट्रिसिटी रिन्यूएबल एनर्जी से मिले, वो चीज़ होगी, डेफिनेटली होगी, बट अभी के लिए फिलहाल जो हम लोग की नीड्स हैं उसको कंप्लीट करने के लिए हम लोग को यहाँ पे थर्मल के ऊपर भी अपनी रिलायबिलिटी फिर से बढ़ानी होगी। तो ये चीज़ हम लोग को देखने के लिए मिल सकती है, मतलब फिर से बढ़ानी होगी, इसका मतलब ये नहीं कि बीच में कम किया गया था, लेकिन यहाँ पे डेफिनेटली फिर से हम लोग के अंदर एक यहाँ पे ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो आने वाले समय में प्रॉफिटेबिलिटी भी आप लोग को बढ़ते नजर आ सकती है। करंट ईयर में अगर देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी थोड़ा सा स्लाइटली लॉस मेकिंग आपको यहाँ पे नजर आएगी, लेकिन आने वाले 2 से 3 क्वार्टर के अंदर ये नंबर्स आपको पॉजिटिव नजर आ सकते हैं अगर मार्जिन यहाँ पे बढ़ी तो। मतलब सेल्स के फिगर थोड़ा सा आप लोगों को डेफिनेटली बढ़ते नजर आ सकते हैं अगर यहाँ पे और अलाउ किया जाता है तो। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पे अगर मार्जिन भी और बढ़ जाती हैं तो हम लोग को यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी बढ़ते नजर आ सकते हैं, जिसका इम्पैक्ट हम लोग को प्राइस के अंदर देखने के लिए मिलेगा। अब अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो प्राइस वैसे ये चीज़ डिस्काउंट करना स्टार्ट भी कर दी है, कंपनी के अंदर एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिल रहा है और साथ ही साथ पिछले कुछ समय से यहाँ पे अप ट्रेंड के अंदर भी कंपनी हम लोग को नजर आ रही है। अब इसके साथ साथ अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर देखी जाए तो 63% से 63% पे ही है, फिक्स्ड है। एफआईएस की होल्डिंग भी यहाँ पे बढ़ते नजर आ रही है, डीआईएस की होल्डिंग भी यहाँ पे बढ़ते नजर आ रही है। मतलब डेफिनेटली अगर देखा जाए तो कुछ ना कुछ यहाँ पे रीजन रहा होगा। तो यहाँ पे एक हम लोग को रीजन यहीं पे नजर आ रहा है कि कंपनी के अंदर और रिलायबिलिटी यहाँ पे फिलहाल अभी आने वाले समय में बढ़ेगी, तो इसके चलते यहाँ पे प्राइस के अंदर ब्रेकआउट्स हम लोग को लगातार यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। अब यहाँ पे करंटली अगर देखा जाए तो एक गैप अप यहाँ पे स्लाइटली देखने के लिए मिला है। अगर ये यहाँ पे फिल नहीं होता है और यहाँ पे फिर से क्या कर सकते हो, कंपनी रिटेस्ट करके ऊपर चली जाती है, तो यहाँ पे इस वाले बॉटम पे हम लोग स्टॉप लॉस लगा के कंपनी को चेज करते हैं यहाँ पे अपसाइड पे चल सकते हैं। टारगेट्स क्या लिए जा सकते हैं, अगर यहाँ पे सिंपली अगर टारगेट अगर देखो स्विंग ट्रेड वाइज अगर पूछते हो तो हमें लगता है कि आप लोग यहाँ पे 15 से 20% तक का टारगेट लेके चल सकते हो।
बट अगर कंपनी को आप लोग यहाँ पे 2 से 3 क्वार्टर के अंदर रखते हो तो हो सकता है और भी पॉजिटिव रिटर्न्स यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल सकते हैं। तो उसके लिए आप लोग सिंपली यहाँ पे जहाँ पे आखिरी स्विंग बने उस पर आप लोग स्टॉप लॉस लगा के चल सकते हो। ऑल्दो ये किसी तरह की रिकमेंडेशन नहीं है, थोड़ा सा खांसी आ गई थी, बट डेफिनेटली अगर यहाँ पे अगर देखा जाए ये किसी भी तरह की रिकमेंडेशन नहीं है, बट ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक अप ट्रेंड के अंदर कंपनी है और अगर हम लोग एक स्विंग पे स्टॉप लॉस लगा के चल सकते हैं कंपनी के अंदर तो वो हम लोग के लिए कह सकते हैं एक बेनिफिशियल साबित हो सकता है आने वाले समय में। अब यहाँ पे स्टॉप लॉसेस की बात की जाए तो कई पोटेंशियल स्टॉप लॉस हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपके लिए डिफिकल्ट नहीं करेंगे, सिंपली आपको समझाते हैं। यहाँ पे अगर देखो ये गैप है, अगर ये गैप फिल नहीं होता तो इस गैप के नीचे हम लोग स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। बट इन केस यहाँ पे कंपनी गैप फिल कर देती है और यहाँ पे नीचे 269 या और भी नीचे आ जाती है और उसके बाद यू टर्न लेती है या कह सकते हो दोबारा ऊपर जाती है, तो हम लोग यहाँ पे मतलब आखिरी स्विंग हमारा ये होगा तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के 5-6% तक का चल सकते हैं। और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि क्या स्टॉप लॉस लें तो अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से भी आप लोग स्टॉप लॉस लगा सकते हो। मेरा स्टॉप लॉस यूजुअली 5 से 10% के बीच में ही होता है और अगर देखा जाए 10% से नीचे हम यूजुअली नहीं शिफ्ट करते हैं, क्योंकि अगर 10% नीचे जाती है तो मोमेंटम कंपनी का किल हो सकता है। एक बार यहाँ पे अगर बाय करने के बाद अगर नीचे आती है तो मतलब ऐसा भी ना हो कि कंपनी यहाँ पे हमने बाय किया है और फिर यहाँ पे चली गई और यहाँ पे 10% से ज़्यादा गिर जाए और यहाँ पे बेच दें, तो वो चीज़ हमें नहीं करनी है। जहाँ पे हमारी बाइंग लेवल है उससे 10% अगर नीचे जाती है कंपनी तो फिर हम लोग वहाँ से मतलब कह सकते हो स्टॉप लॉस ट्रीट कर सकते हैं उस लेवल। तो अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन भी ज़रूर दबाना। Okay bye.